भीमल बहुत परिसान था। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो इस परिस्तिती से कैसे निप्टे। वो अपनी मा को बहुत चाहता था। किन्तु उसकी पत्नी और बच्चे उसकी मा से बहुत दूर भागते थे। क्योंकि उसकी मा की एक आँख नहीं थी। साथ ही उसकी कमर भी नबे अंस पर जुकी थी। वैसे वो अपना काम सब खुद कर लेती है। किन्तु फिर भी वो उसकी पत्नी और बच्चों के लिए हमेशा खटकती है। दादी आप उपर की कमरे में जाओ। मेरे दोस्त आ रहे है। बीमल की बेटे अखिल ने बड़े बेरोकी से कहा। पर बेटा मैं तो यहां बहुत दूर बैटी है। बीमल की मा ने बहुत प्यार से कहा। नहीं आप उनके सामने मत रहो। वो मुझे चिडाते हैं। अखिल ने जोड से डाड़ते हुए का। क्या हुआ अखिल क्यों चिला रहे हूँ। पिमल की पत्नी कामीनी ने किच्छन से ही आवाज लगई। देखो न मा यह दादी इहीं। यूं हम लोगों को लजवाती हु। कामीनी ने बेटे का पक्छ लेते हुए कहा। बेचारी सरस्पती चुप चाप उठकर जीने के सहारे उपर जाने लगे। कमर चुकी होने के कारण उन्हें उपर चड़ने में बहुत परिशानी हो रहे थी। किन्तु वो पूरी ताकत से उपर के एक अकेले कोने वाले कमरे में जाकर बैठ गे। गिमल बाजू की कमरे से सब सुन रहा था। उसे कच्ट फोरा था कि उसकी माँ को अबमानित होना पड़ रहा है। किन्तु वो अजाय था। अगर वो कुछ कह था तो पतनी और बच्चे उसका बिरोद करने लगते हैं। दूसरे उनके तर कभी सही लगते हैं। चुकि वो एक परसाशने का दिखार था। उसका सामाजे के इस तर बहुत उच्चा था। उसकी ससुराल भी एक मूच घराने में थी। अथा हुआ चुकि चाप इस तरह हर दिन अपनी मा को अपमानित होते देखता रहता था। रात को बीमल की पत्नी ने कहा। देखो जी अब कुछ करो। कल कलेक्टर साब की पत्नी आये थी। मा जी अपनी देशी धुनदारा में उनसे मिले। मुझे बहुत सर्मा आ रहे थी। बताते हुए कि मेरी सास है। मैंने कहा दिया कि दूर की रिष्टेदार है। इलाज कर बीमल को रोना आ गया। किन्तु फिर भीमा चूप रहा। उससे समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। अपने बेटे की मन इस्थिती को सरस्पती अच्छी तरह से जानती थी। और बेटे को कोई कश्चन ना हो इसलिए वो हर बात को चुप-चाप सह लेती थी। बीमल बहुत उदास रहने लगा। एक तरफ परिवार और समाचिक इस तरफ पर जीने की परती बतता थी। तो दूसरी और मा। आखिर मा से अपने बेटे की यहां हालत नहीं देखी गए। एक दिन उसने अपने बेटे से कहा। बीमल बहुत दिन हो गए हैं। मैं अपने गाँ जाना चाहती हूं। मुझे वहां पोचा दो। मेरा यहां मन नहीं ला रहा है। किन्तु माँ वहां तो कोई नहीं है। तुमारे देखबाल कौन करेगा। बीमल ने आचाहरे से पूचा। अरे सब गाँवाले तो हैं और वो तुमारे मामा जी तो उसी गाँव में रहते हैं। और फिर हम सारी वेस्ताय कराएंगे ना। कामनी को तो जैसे मन की मुराद में गई हो। हाँ बेटा बहुत सही कर रही है। सरस्पति ने लंबी सास लेते हुए कहा। बीमल जान था कि गाँव में मा की देखबाल करने वाला कोई नहीं है। लेकिन अपनी पत्नी की जीत के कारण वहां अपनी मा को गाँचोड़ने पर विवस हो गया। मा को गाँचोड़कर आते वक्त उसे रोना आ रहा था तथा अपनी बेवसी पर घुचा भी आ रहा था। किंतु करिवार पत्नी और समाज ने उसके इन मनभावों को दवा दिया। और वो सकुन भरी सा मासूस करने लगा। कुछ दिनों के बाद उसके चाचा जो अमरिका में रहते थे आने वाले थे। जब विमल बहुत रोका था। उसके पिता जी भी थे तब वो भारत आये थे। और उसके बाद वो अब भारत आने वाले थे। पुरा परिवार और आज पड़ों बहुत उस्साहित था। अमरिका से बिमल के डाक्टर चाचा आ रहे थे। डाक्टर रमेश ने जैसे ही धर में कदम रखा। सबने मिलकर बहुत उस्साह से उनका स्वागत किया। क्यों बिमल भाबी नहीं दीख रही कहा है। डाक्टर रमेश ने उस्साह पुरवक पुचा। जी वो गां में रहती है। यहां उनका मन नहीं लगा। कामनी ने सपाट लाजे में उत्तर दिया। डाक्टर रमेश ने बिमल की और देखा। तो बिमल ने अपनी आखे जु लेंगे सब लोग। दूसरे दिन सभी लोग गांव की घर में पहुचे। देखा कि सरस्पति को बहुत तेज बुखार है। और वो पलंग पर सहाई पड़ी है। डाक्टर रमेश दोड़ कर सरस्पति के पास गए। उनके पर छुकर रोने लगे। सरस्पति की एहालत उनकी कलपना से परे थी। वा बेटा बिमल तुने तो ना मुझागर कर दिया। अपनी मा की एहालत देखकर तुझे तो सर्मा भी नहीं आ रहे होगी। डाक्टर रमेश ने बिमल को लगबग डाड़ते हुए कहा। नहीं देवर जी बिमल का कोई दू चल गया भावी। आप चुक रहो। क्यों बहुत तुम्हें अपनी सास की गुरुपता पसंद। नहीं है। समाज में तुम्हें निच्चा देखना पड़ता है ना। डाक्टर रमेश ने कामनी की और बैंग से देखा। कामनी निरुतर होकर पिमल की और देखने लगी। आज तुम जिस सामाजी के स्तर पर हो वो इनी के संगर्शों की देन है। और बेटा विमर तुम्हें सायद मालूम ना हो कि बच्पन में जब तुम एक साल के थे तब छत से निच्चे गिरने के कारण तुमारे एक आँख फूड गई थी और तुमारे रेन की हड़ी में भ और अपना बॉन मेरो तुम्हें देकर इतना सुंदर स्वरूप दिया था। कामे बेटा इतने सालों तक संगर्श करके बेटे को परशाषनिक अधिकारी बनाने वाली इस संगर्शी औरत की तुम लोगों ने यहां दसा कर दी। तुम्हें इस वर कभी मुआप नहीं डाक्टर रमेश की आखों से असरु जल्धारा बहर रहे थी। अब भावे आप मेरे साथ अमरीका जाएंगी। इस दुनिया में कोई और है यही नहीं। महां दोड़ता गया और मां सरस्पते की कदूओं में लिपड़ गया। मां मेरी अपराद अच्छम में है। मां जान बुचकर चूप पिसा दे रहा। आपका अपमान करवाता रहा। अब सिर्प आप ही उस घर में मेरे साथ रहे और कोहीं नहीं बीमल ने आगने द्रिश्टी से अपने पत्नी और बच्चों को देखा। कामनी को भी बहुत पच्छा चाप ओ रहा था। किन्तु उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो सरस्पती से आँख मिलाए। सरस्पती उसको पुछकारते हुए अपने पास बुलाया और बीमल को डाटते हुए कहा खवरदार जो मेरे बहुकर मुझसे अलब करने की कोशिस की तो तुझे ही घर से बाहर निकाल दोंगे। कामनी और वच्छों ने सरस्पती के पैर पढ़ते हुए अपने विवार पर मापी मागे और मापे हिर्दे ने सब को माप कर दिया।